स्वामी आत्मानंद स्कूल से लेकर जो किसानों के खाते में पैसे जा रहे हैं या हर समाज का व्यक्ति और हर योजना का जो लाभ मिल रहा है, वो किसी वर्ग विशेष या व्यक्ति विशेष या पार्टी विशेष देखकर नहीं मिलता है, वो सभी को मिलता है। मेरे ख्याल से बोनस का लाभ तो सारे भाजपाइयों को भी मिल रहा है।
आप पहली बार चुनाव मैदान में हैं, आपके जो विपक्ष विरोधी जो आपके प्रतिद्वंदी हैं भाजपा से सौरभ सिंह जी, वो तीसरी बार चुनाव लड़ेंगे, कितना अंतर देखते हैं समीकरण में? पाटन की तरह अकलतरा भी एक ऐसी सीट है जहां पर चाचा और भतीजे में चुनावी रण होगी। हम उनसे बात करेंगे। अभी कांग्रेस से प्रत्याशी बनाए गए हैं राघवेंद्र सिंह जी से। जिस तरह से पूरी स्थिति बनी है और अब ये सीट भी अब चर्चा में है क्योंकि पाटन के बाद अकलतरा में भी चाचा और भतीजे में भिड़ंत होगी, किस तरह की रणनीति, किस तरह की तैयारी?
देखिए, कांग्रेस प्रत्याशी, कांग्रेस ने मुझे, हाईकमान ने मुझे प्रत्याशी बनाया है और पूरे दमखम के साथ, कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर हम लोग ये चुनाव लड़ेंगे और ये चुनाव जीतेंगे और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार बनेगी।
आप पहली बार चुनाव मैदान में हैं, आपके जो विपक्ष विरोधी जो आपके प्रतिद्वंदी हैं भाजपा से सौरभ सिंह जी, वो तीसरी बार चुनाव लड़ेंगे, कितना अंतर देखते हैं समीकरण में?
मैं इसको बहुत ज़्यादा कोई इम्पोर्टेंट नहीं मानता हूँ, क्योंकि कभी ना कभी वो भी पहली बार ही चुनाव लड़े थे और कोई भी जब पहली बार चुनाव लड़ता है तो किसी न किसी सीनियर के खिलाफ ही लड़ता है। बहुत कम जगह ऐसे समीकरण होते हैं जहाँ पर दोनों प्रत्याशी नए हों, तो ये कोई दिक्कत की बात नहीं है। कार्यकर्ता मेरे साथ है, जनता कांग्रेस पार्टी के साथ है, हम लोग चुनाव जीत कर आएंगे।
अकलतरा में विपक्षी विधायक रहे हमेशा, जब भी बात होती थी उनका कहना है कि प्रदेश में कांग्रेस की सरकार है, लेकिन अकलतरा के विकास में सरकार हमेशा भेदभाव करती रही। इस आरोप पे क्या कहेंगे सौरभ सिंह जी के?
अगर मैं उनकी बात कहूँ, मैं व्यक्तिगत आरोप नहीं लगाना चाहूँगा, लेकिन स्वामी आत्मानंद स्कूल से लेकर जो किसानों के खाते में पैसे जा रहे हैं या हर समाज का व्यक्ति और हर योजना का जो लाभ मिल रहा है, वो किसी वर्ग विशेष या व्यक्ति विशेष या पार्टी विशेष देखकर नहीं मिलता है, वो सभी को मिलता है। मेरे ख्याल से बोनस का लाभ तो सारे भाजपाइयों को भी मिल रहा है।
आपको टी सिंहदेव के एक तरह से कहें गुट से माने जाते हैं, भूपेश बघेल जी का चेहरा है, उनके नेतृत्व में चुनाव लड़ा जा रहा है, कितना फैक्टर देखते हैं भूपेश है भरोसा है इस टैगलाइन का?
देखिए, भूपेश है तो भरोसा है, डॉक्टर चरणदास महंत हैं तो भरोसा है, आदरणीय टी एस बाबा हैं तो भरोसा है, दीपक बैज हैं तो भरोसा है। सभी शीर्ष नेतृत्व का हर नेता नेता के हम लोग गुट के हैं, कोई गुटबाजी नहीं है। हम सारे नेता हमारे हैं और सभी आदरणीय हैं।
लगातार आप क्षेत्र में सक्रिय रहे हैं जिलाध्यक्ष के नाते, और क्षेत्र में आप यहाँ पर अकलतरा में आप गए हैं तो वहाँ पर जो विकास के मुद्दे हैं उसे आप किस तरह से देखते हैं, कितना इस क्षेत्र में विकास हुआ है और आपकी क्या प्राथमिकता होंगी यदि जनता आपको मौका देती है?
देखिए, कभी कहीं ना कहीं जब हम लोग विकास की बात करें तो विकास एक ऐसा मुद्दा है कि वो हमेशा नई चीज़ें सामने आती रहती हैं। जैसे घर पर धूल जमती है और हम उसको रोज़ साफ़ करते हैं, इसी तरीके से विकास के मुद्दे हर जगह पर हैं और हर दिन नई मांगें आती हैं जो कि बढ़ती जनसंख्या या फिर जो बसाहट है या समय की मांग के साथ। तो मेरा ये मानना है कि लगातार हमें काम करने की आवश्यकता है और हम लोगों को लगातार कार्य करने की आवश्यकता है। और अकलतरा के बारे में अगर मैं बात करूं तो मुख्य जो दो मुद्दे मेरे पास हैं जिनको मुझे लगता है प्राथमिकता हमें देनी चाहिए, एक तो लिफ्ट इरिगेशन का मामला है और दूसरा अकलतरा में एक बाईपास की ज़रूरत है जो कि काफ़ी गांव में भी ज़रूरत है बाईपास की, क्योंकि ट्रकों का काफ़ी आवागमन है। इस तरह के कई मुद्दे हैं जो आने वाले समय पर हम लोग उसका निराकरण करने की कोशिश करेंगे।
अकलतरा विधानसभा में बहुत सारे नेताओं ने यहाँ पर दावेदारी की थी, आ, कई लोग नाराज़ भी होंगे क्योंकि जब उनकी आ, उनकी भी अपनी दावेदारी होती है, उन्हें किस तरह से मनाएंगे?
आ, मुझे नहीं लगता है कि नाराज़गी होती है, दावा करना सबका हक है। प्रजातांत्रिक पार्टी है हमारी, जैसे 2013 में भी या 2018 में हम लोगों ने दावेदारी की, लेकिन ऐसा कुछ शायद परिस्थिति बनी कि हमें मौका नहीं मिला। इस बार पार्टी ने मुझे मौका दिया है, सभी साथ में हैं और सभी काम करेंगे।
आपके प्रतिद्वंदी अब होंगे भाजपा से सौरभ सिंह जी, उनके कामकाज को कैसे लेते हैं? क्योंकि 2008 में वो बसपा से विधायक थे, उसके बाद से 2018 से 2023 तक भाजपा से विधायक थे, एक बार फिर वो भाजपा से मैदान में है, तो उनके पाँच साल के या पुराने जो कार्यकाल है उसे किस तरह से देखते हैं?
देखिए, उनके कार्यकाल को अगर मैं आंकूँ तो मुझे लगता है कि उस समय जब इस बार भूपेश बघेल जी की सरकार थी, वो विपक्ष में होने के नाते लगातार उन पर हम लोगों पर आरोप लगाते रहे कि यहाँ कार्य नहीं हो रहे हैं। लेकिन जितने अगर आप अकलतरा में निकलें, चाहे स्वामी आत्मानंद स्कूल से लेकर रोडें हों और बाकी भी जितने विकास कार्य हैं, सभी कार्य राज्य शासन द्वारा किए गए हैं। और आने वाले समय में जब कांग्रेस की सरकार बन रही है और पक्ष का विधायक होगा तो मेरा मानना है कि विकास कार्य की गति और बढ़ जाएगी।
यहाँ पर पिछली बार त्रिकोणीय मुकाबला रहा, लेकिन इस बार अकलतरा में जो स्थिति बन रही है, इस बार पंचकोणी की स्थिति बन रही है, क्योंकि ऋचा जोगी ने भी कहा है कि वो अकलतरा में आकर चुनाव लड़ेगी और पिछली बार गठबंधन हुआ था जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ और बसपा का, लेकिन इस बार बसपा अलग लड़ रही है और आम आदमी पार्टी अलग, तो इस स्थिति को किस तरह से देखते हैं और ऋचा जोगी के जो चुनाव मैदान में आने की बात है उस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया?
देखिए कि लोकतांत्रिक प्रक्रिया है, सब लोग कहीं से भी आकर चुनाव लड़ सकते हैं और एक बार जब नामांकन सबके हो जाएंगे, अभी तो बहुत सारी पार्टियां अपने प्रचार में हैं, एक बार नामांकन हो जाएंगे उसके बाद ही स्थिति समझ में आती है कि त्रिकोणीय मुकाबला होगा या चार ओर से होगा या पंचकोणीय होगा।
अभी हम ये कहें कि चाचा से क्या आप जीत का आशीर्वाद लेने जाएंगे आप?
मुझे लगता है चाचा का आशीर्वाद मेरे ऊपर हमेशा रहेगा जीत का।
तो ये थे हमारे साथ राघवेंद्र सिंह जी, जिनका कहना है कि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस सरकार ने बेहतर काम किया है और उस काम के दम पर वो यहाँ पर जीत हासिल करेंगे और कार्यकर्ता भी उनके साथ है। राजकुमार साहू, IBC24, Janjgir.